एक बार भगवान नारेन लक्षमी जी से बोले लोगों में कितनी भक्ती बढ़ गई है सब नारेन नारेन करते हैं तो लक्षमी जी बोली आपको पाने के लिए नहीं प्रभू मुझे पाने के लिए भक्ती बढ़ गई है तो भगवान बोले लोग लक्षमी लक्षमी ऐसा जाब थोड़े ही न करते हैं तो माता लक्षमी बोली कि विश्वास न हो तो परिक्षा हो जाए प्रभू तो भगवान नारेन एक गाउं में ब्रहमबर का रूप लेकर गए एक घर का दर्वाजा खटखटाया घर के यजमान ने दर्वाजा खोल कर पूछा आप कहां के हैं तो भगवान बोले हम तुमारे नगर में भगवान की कथा कीर्दन करना चाते हैं यजमान बोला ठीक है माराज जब तक कथा होगी आप मेरे घर में ही रहना तो गाउं के कुछ लोग एकटा हो गए और पूरी तैयारी कर दी पहले दिन कुछ लोग आए अब भगवान स्वैम खटा कर रहे थे तो संगत बड़ी दूसरे और तीसरे दिन और भी भीड़ो गई भगवान खुस हो गए कि कितनी भक्ती है लोगों में तबी लक्ष्मी माता ने सोचा अब देखा जाए कि क्या चल रहा है लक्ष्मी माता ने बुड़ी माता का रूप धारण कर लिया और उस नगर में पहुँची एक महिला ताला बंद करके कथा में जा रही थी कि माता उसके द्वार पर पहुँच गए और बोली बेटी जरा पानी पला देगी कैसी चमत कर एक माता जी हैं आप तो वो महिला हाथ जोड़ कर कहने लगी माता जी आपको भूग भी लगी होगी खाना खाली जिए ये सोचा उसने कि खाना खाएगी तो थाली कटोरी चमच गिलास आदी भी सौने के हो जाएंगे माता लक्ष्मी बोली तुम जाओ बेटी तुम्हारा प्रवचन का टाइम हो गया है वह महिला प्रवचन में आई तो सही लेकिन आसपास की महिलाओ को सारी बात उसने बताई अब महिला यह बात सुनकर चालू सत्संग में सही उटकर चली गई अगले दिन से कथा में लोगों की संख्या कम हो गई तो भगवान ने पूछा कि लोगों की संख्या कैसे कम हो गई किसी ने खहा एक चमतकारिक माता जी आई है नगर में जिसके घर दूद पीती हैं तो गिलास सौने का हो जाता है थाली में रोटी सब्जी खाती हैं तो थाली सौने की हो जाती है और इसके कारण लोग प्रवचम में नहीं आते भगवान नारायन समझ गई कि लक्षमी जी का आगमन हो चुका है एतनी बात सुनते ही देखा कि ये जो यजमान सेट जी थे वो भी उट खड़े हो गए और वहां से खिसक गए पहुँचे माता लक्षमी जी के पास और उनसे बोले माता मैं तो भगवान की कता का आजजन कर रहा था और आपने मेरे घर को ही छोड़ दिया इतने में माता लक्षमी बोली तुमारे घर तो मैं सबसे पहले आने वाली थी लेकिन तुमने अपने घर में जिस कता कार को ठहराय हुआ है ना वो चला जाए तभी तो मैं आऊ सेड़ जी बोले बस इतनी सी बाच अभी उनको धर्मसाला मैं कमरा दिलवा देता हूँ जैसे ही माराज बगवान कता कार के घर आए तो सेड़ जी बोले माराज आप अपना बिस्तर बांदो आपकी वेबस्ता आपसे धर्मसाला में कर दी गई है माराज बोले अभी तो दो-तीन दिन बच्चे है कता के यहीं रहने दो सेड़ बोले नहीं नहीं जल्दी जाओ मैं कुछ नहीं सुनने वाला किसी और महमान को ठहरा न एतने में लक्षमी जी आई कहा कि सेड़ जी आप थोड़ा बाहर जाओ मैं इन से निवड़ लू माता लक्षमी जी भगवान से बोले प्रभू आप तो मान गए भगवान नाराण बोले हाँ लक्षमी हाँ लक्षमी तुमारा प्रभाप तो है यह अगले दिन सेड़ जी के घर सभी गाओं वालों की भीड़ हो गई सभी चाहते थे कि यह माता सभी के घरों में बारी बारी आएं पर यह क्या लक्षमी माता ने सेड़ और बाकी सभी गाओं वालों को कहा कि अब मैं भी जा रही हूँ सभी नगर वाले कहने लगे कि माता ऐसा क्यों कि हमसे कोई भूल हो गई है मैं वहीं रहती हूँ जहां नाराइन का वास होता है आपने नाराइन को तो निकाल दिया फिर मैं कैसे रह सकती हूँ और वे भी चली गई इससे क्या सिक्ष्छा मिलती है दोस्तों जो लोग केबल माता लक्षमी को पूछते हैं वे भगवा नाराइन से दूर हो जाता है अगर हम नाराइन की पूझा करें तो लक्षमी तो वैसे ही पीचे-पीचे आ जाएंगी क्योंकि वो उनके बिना रह ही नहीं सकती जहां परमात्मा की याद है वहां लक्षमी का वास होता है लेकिन केवल लक्षमी के पीछे वागने वालों को न माया विलती है और ना ही राम जयान बाटने से बढ़ता है और केवल अपने पास रखने से खत्म हो जाता है जय स्री हरी, स्री रादे रादे